नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम good morning India. Good morning India में रुक करेंगे आज सुबह की खबरों का, पर उससे पहले लेकर आई हूं मैं आपके लिए कुछ खास पंक्तियां। राह संघर्ष की जो चलता है वो ही संसार को बदलता है। जिसने अंधेरे से जंग जीती हो वही सूरज बनकर निकलता है। तो चलिए इसी मोटिवेशन के साथ शुरुआत कर लेते हैं आज की ताज़ा खबरों की। केंद्र सरकार जम्मू कश्मीर की सभी क्षेत्रीय पार्टियों के साथ इस महीने के आखिरी तक बातचीत कर सकती है। अधिकारियों ने शुक्रवार को बताया कि केंद्र शासित प्रदेश में विधानसभा चुनाव कराने सहित राजनीतिक प्रक्रियाओं को आगे बढ़ाने की कोशिशों के तहत ये कदम उठाया जा रहा है। उन्होंने बताया कि केंद्रीय नेतृत्व नेशनल कॉन्फ्रेंस प्रमुख Farooq Abdullah, People's Democratic Party अध्यक्ष महबूबा मुफ्ती, जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी के अल्ताफ बुखारी, पीपल्स कॉन्फ्रेंस के सज्जाद लोन को बातचीत के लिए आमंत्रित कर सकता है। अब्दुल्ला और महबूबा पूर्ववर्ती जम्मू कश्मीर राज्य के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। बैठक की अध्यक्षता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किए जाने की संभावना है और इसमें केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और अन्य केंद्रीय नेता भी शामिल हो सकते हैं। बता दें, अनुच्छेद 370 हटाए जाने और जम्मू कश्मीर को दो केंद्र शासित प्रदेश में बांटे जाने के बाद इस तरह की ये पहली बैठक होगी। आज कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी का जन्मदिन है और इस दिन को दिल्ली कांग्रेस सेवा दिवस के तौर पर मनाएगी। आज के दिन कांग्रेस कार्यकर्ता जरूरतमंद लोगों को मुफ्त में मास्क, दवाइयां और खाना बांटेंगे। बता दें, दिल्ली कांग्रेस के कार्यकर्ता नगर निगम के दो सौ इकहत्तर वार्डों में मुफ्त राशन प्राप्त करने के लिए लाइन में लगे लोगों को बांटेंगे। दिल्ली प्रदेश कांग्रेस समिति के अध्यक्ष अनिल कुमार के नेतृत्व में कार्यकर्ता मास्क, दवाइयां, खाना, पानी और दूसरी जरूरी चीजें लोगों को देंगे। साथ ही साथ दिल्ली सरकार बिना राशन कार्ड वाले लोगों को भी मुफ्त में राशन मुहैया करा रही है। लॉकडाउन की वजह से दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने इन लोगों के लिए इस राहत पैकेज का ऐलान किया था। दिल्ली कांग्रेस के कार्यकर्ता सेवा दिवस को कल यानी कि रविवार को भी मनाएंगे। पार्टी ने कहा कि कांग्रेस का लक्ष्य लोगों की सेवा करना है और आज के समय में लोगों को कई तरह की चुनौतियां देख रहे हैं। करीब डेढ़ महीने बंद रहने के बाद एक बार फिर देश के सबसे बड़े कुश्ती कोचिंग सेंटरों में शामिल छत्रसाल स्टेडियम में एक बार फिर पहलवानों को दांव पेच सिखाने की शुरुआत हो गई है। दिल्ली सरकार के खेल विभाग ने स्टेडियम में कोचिंग देने की शुरुआत करने के आदेश जारी कर दिए गए हैं। यहां फिलहाल साल 2021 विश्व कैडेट कुश्ती चैंपियनशिप में भाग लेने वाले पहलवानों को ही कोचिंग दी जाएगी। बता दें, इस चैंपियनशिप में छत्रसाल स्टेडियम में कोचिंग लेने वाले कई पहलवान शिरकत करेंगे। कोरोना के चलते 18 अप्रैल को दिल्ली में लॉकडाउन होने के साथ ही छत्रसाल स्टेडियम भी लगभग बंद हो गया था।
लॉकडाउन लगने पर ज्यादातर पहलवानों को उनके घर पर भेज दिया गया था। यहाँ केवल विश्व कैडेट कुश्ती चैंपियनशिप में हिस्सा लेने वाले पहलवान और उनका अभ्यास कराने के लिए कुछ पहलवान ही रखे थे। लेकिन 5 मई को स्टेडियम में सागर धनखड़ की हत्या होने के बाद से पहलवान भी अपने घर चले गए थे। दिल्ली में कोरोना के मामलों में कमी होने के बाद अनलॉक की शुरुआत करने के बाद ही प्रति सप्ताह जारी हो रहे आदेशों के तहत खेल विभाग ने छत्रसाल स्टेडियम में पहलवानों को एक बार फिर कोचिंग देने की शुरुआत करने के लिए निर्देश जारी कर दिए हैं। कोरोना महामारी की तीसरी लहर के भारत में अक्टूबर के मध्यम में दस्तक देने की पूरी आशंका है। हालांकि इस बार दूसरी लहर के मुताबिक स्थिति हमारे नियंत्रण में रहने का अंदेशा है। इसके बावजूद लगभग एक साल तक महामारी से स्वास्थ्य और जीवन को खतरा बना रहेगा। सर्वे में स्वास्थ्य विशेषज्ञ, चिकित्सक, वैज्ञानिक, वायरोलॉजिस्ट, महामारी रोग विशेषज्ञ और प्रोफेसर शामिल थे, जिसमें ये सभी जानकारी दी गई है। साथ ही साथ अनुमान है कि टीकाकरण से कोरोना की नई लहर नियंत्रण में रहेगी। सर्वे के मुताबिक देश में पिचासी फीसदी विशेषज्ञों का मानना है कि देश में कोरोना की अगली लहर अक्टूबर में दस्तक देगी। वहीं तीन विशेषज्ञों का अनुमान है कि अगस्त के अंत या फिर सितंबर के महीने से पहले ही लहर आ सकती है। अन्य तीन का अनुमान है कि तीसरी लहर नवंबर और फरवरी के बीच आ सकती है। भारत के महान धावक मिल्खा सिंह का कोरोना से इक्यानवे साल की उम्र में निधन हो गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी ट्वीट कर शोक जताया है। बता दें कि बीते दिन उनकी तबीयत काफी खराब हो गई थी। खबरों के मुताबिक उन्हें फिर बुखार आया था और उनका ऑक्सीजन लेवल भी काफी कम हो गया था। इक्यावन साल के मिल्खा सिंह कोरोना संक्रमित होने के बाद अस्पताल में भर्ती किए गए थे, जिसके बाद अब उनका निधन हो गया है। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मिल्खा सिंह के निधन पर शोक जताया है। उन्होंने ट्वीट कर कहा, हमने एक महान खिलाड़ी को खो दिया है। भारतीयों के दिलों में मिल्खा सिंह के लिए खास जगह थी। उन्होंने लोगों को अपने व्यक्तित्व से प्रेरित किया था। मैं उनके निधन से मैं बहुत दुखी हूँ। GOOD MORNING India में फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन देश दुनिया की तमाम खबरों से अपडेट रहने के लिए आप देखते रहिए News World India.